तेन अक्षनों से बने शब यानि तीन अक्षर वाले सब Now let's start So students, now start and read with me Okay? क्या पढ़ेंगे हम? तीन अक्षरों से बने शब Okay? हमने दो अक्षर वाले शब पढ़े थे आब हम पढ़ेंगे तीन अक्षरों से बने शब Okay? So start का प्लस मा प्लस ल कमल क्या शब्द बना कमल फ प्लेस स प्लेस ल फसल क्या शब्द बना हमारा फसल मा प्लेस ग प्लेस र मगर क्या शब्द बना मगर स प्लस ड प्लस क सडक क्या आप्षाप्त बना हमारे पास सडक ओके नाओ भ व न भवन आ म न अमन च म न चमन व त न बतन ह व न हवन प र म परम क म ल कमल क स म कसम ग र म गरम न र म नरम प ह ल पहल ट ह ल टहल च ह ल चहल ब ग ल बगल स र ल सरल र ब ब र र रबड ज गड़ जगड पा कड़ पकड ज कड़ जकड अ कड़ ब र र त बरत भ र र त बरत च ह ल चहल स र र ल सरल ट ह ल टहल ये हुए हमारे तीन अक्षरों से बने शब्ड तीन अक्षरों को जब हमने जोड़ा तो हमारे पास एक नया शब्द बना क्या कमल ओके नौ लेट्स रिपीट अगेन क प्लस मा प्लस ल कमल फ प्लस स प्लस ल फसल मा प्लस ग प्लस र मगर स प्लस र प्लस क सडक भ व न भवन आ म न अमन च म न चमन ब त न बतन ह व न अवन प र म परम क मा ल कमल क स मा कसम ग र म गरम न र म नरम प ह ल पहल त ह ल टहल च ह ल चहल ब ग ल बगल स र ल सरल र ब बड ज ग ड ज गड ज गड जगड ब र त बरत बरत च ह ल चहल स र ल सरल ट ह ल टहल ओके यह आपके तीन अक्षर वाले शब्दें इसे आप घर पे लर्न करियेगा देन रिटर्न प्रैक्टिस ओके बबाई चिल्डरंस